नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.Education. दोस्तों, कोविड की थर्ड वेव आए ना आए, आपके इलाके में डेंगू डेंगू आ गया है। अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, इस बीच डेंगू के वायरस का बहुत खूंखार इफेक्ट देखने को मिलता है, हॉस्पिटल्स भर जाते हैं और इस साल थोड़ा और ज़्यादा सीरियस देखने को मिल रहे हैं केसेस। तो इसलिए डेंगू के बारे में आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें, कई इंपॉर्टेंट बातें जो आपको नहीं पता, जो आपको बचा सकती हैं हॉस्पिटल जाने से, आपके प्लेटलेट कम होने से, प्लेटलेट कम होते हुए आपको प्रॉब्लम ना हो, आपका डेंगू सीरियस ना हो, डेंगू प्रॉब्लम ना करे, हेमोरेजिक शॉक में ना जाए, टेस्ट कौन से कराने हैं, कब कराने हैं, अगर डेंगू आपको होता है तो क्या आपको पता है आपसे दूसरे को भी हो सकता है, सारी बातें आज समझेंगे फटाफट। तो इस वीडियो को ज़रूर सबसे पहले लाइक करिए, शेयर करिए, सारी जानकारी पूरे वर्ल्ड के लिए बहुत ज़रूरी है, सो डेफिनेटली इसको शेयर करें। Thank you so much.
The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
Dengue जो है ये एक single stranded R N A virus है और ये चार अलग अलग प्रकार के वायरस है। कुछ न्यूज़पेपर्स में डेंगू टू, डेंगू टू जैसे वायरस, नया वायरस, नया वायरस जैसे खबर सुनी, वो गलत है, नया नहीं है, पुराने वायरस है। टाइप वन, टाइप टू वाले जो है डेन वन, डेन टू, ये ऑलरेडी इंडिया के अंदर बहुत पहले से है, मौजूद है, ज़्यादातर पाए जाते हैं। तो डेंगू वन, डेंगू टू दो वायरस इंडिया में पाए जाते हैं। चार मूल प्रकार के वायरस हैं, चारों जो हैं उसके ऊपर, जैसे आपको पता है वायरस के ऊपर एंटीजन होता है, तो ये चारों वायरस एंटीजेनिकली सिमिलर है, कुछ एंटीजन सारों में प्रेजेंट है लेकिन थोड़े थोड़े अलग भी हैं। इस वजह से किसी एक से भी आपको इन्फेक्शन हो जाता है तो वो इन्फेक्शन दूसरे चारों वायरसेस से कुछ महीनों के लिए आपको प्रोटेक्शन देता है, और किसी एक वायरस से इन्फेक्शन होता है तो उस पर्टिकुलर वायरस से आपको लंबे समय, जिंदगी भर के लिए भी प्रोटेक्शन मौजूद होता है। प्रॉब्लम कहां आ जाती है? प्रॉब्लम आती है जब एक पर्टिकुलर वायरस से आपको इन्फेक्शन होता है, कुछ महीनों के बाद दूसरे वायरस टाइप से आपको इन्फेक्शन, क्रॉस रीइन्फेक्शन होता है, तो पहले वाले इन्फेक्शन की वजह से होने वाले जो आपके अंदर एंटीबॉडीज होते हैं वो इस नए वायरस के साथ आने वाले एंटीबॉडीज, एंटीजन के साथ बहुत हेवीली रिएक्ट करते हैं और इसलिए ऐसे केसेस जो हैं सीरियस हो जाते हैं। डेंगू जो है आप जानते हैं, डेंगू कह लीजिए, डेंगे कह लीजिए, ये एक एडीज मस्किटो मच्छर से फैलता है। ज्यादातर एडीज इजिप्शी, सिर्फ उससे नहीं आता, और भी दूसरे एडीज फैमिली के मच्छरों से भी ये फैलता। फीमेल एडीज मॉस्किटो जो है वो अपने अंडे जो है, जो डैम्प गीली जगहों पे जहां पे पानी इकट्ठा है, पानी के लाइन से ऊपर डाल देती हैं, और अगर सही इन्वायरमेंट ना मिले तो ये अंडे जो हैं साल भर तक बिना पानी के सर्वाइव कर सकते हैं। अगर इनको सही इन्वायरमेंट मिले तो ये हफ्ते भर में मच्छर बन जाएंगे, बड़े वाले लार्वा से। मच्छर की जो लाइफ होती है वो पंद्रह दिन की होती है एवरेज, लेकिन रेनी सीजन में मॉइस्चर ज्यादा होता है तो उनकी लाइफ भी बढ़ जाती है, इसलिए रेनी सीजन में डेंगू ज्यादा होता है, ट्रांसमिशन ज्यादा होता है। इंपॉर्टेंट बात, इस पे ध्यान देना है, जो ये मच्छर होता है डेंगू का, जहां पे भी पैदा हुआ, जहां पे भी पनप के बड़ा हो गया, उसके सिर्फ चार सौ मीटर दूर तक जा सकता है, लिमिटेड डिस्टेंस तक जा सकता है। तो अगर आप अपने घर के चार सौ मीटर यानी आधा किलोमीटर का एरिया पकड़ लो ऑन एन एवरेज, उतना एरिया अगर आप साफ सुथरा रखें, उसमें कोई खड़ा पानी ना हो, कोई उल्टा सीधा ऐसी जगह ना हो जहां पानी जमा हो रहा है, तो आप डेंगू से अपने इलाके, अपने बच्चों को बचा पाएंगे। सो, आपको मच्छर ने काटा, मच्छर से आपके अंदर वायरस चला गया, वो वायरस आपके अंदर चार से दस दिन पहले मल्टीप्लाई होगा आपको सिम्टम आने से पहले, और जब आपको सिम्टम आने शुरू होंगे आपके खून में वायरस होगा। वायरल वायरेमिया बोलते हैं इसको। वायरेमिया वाले फेज में अगर उस समय एक नॉर्मल एडीज वाले मच्छर ने आपको काट दिया जिसको जिसके अंदर डेंगू वायरस नहीं है, तो आपके खून से वायरस को उठा लेगा और वो वायरस अब मच्छर को इन्फेक्ट कर देगा, और ये मच्छर के अंदर आठ से दस दिन के बाद अब ये मच्छर भी उसके दस दिन के बाद जिसको किसी को काटेगा उसके अंदर ये वायरस फैलता जाएगा। तो ऐसे एक इंसान से दूसरे इंसान में डायरेक्टली नहीं फैलता, लेकिन अगर आपको इन्फेक्शन है तो आपको भी मच्छर ना काटे इसका ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि आपसे वो इन्फेक्शन उस दूसरे मच्छरों में भी चला जाएगा, और दूसरे मच्छर अगर फीमेल मच्छर और ज़्यादा अंडे पैदा करके हजारों लाखों करोड़ों नंबर्स बना लेते हैं, और इस वजह से ही ये डेंगू जो है कंट्रोल में नहीं आता, हर साल दिक्कत करता जाता है। और इसमें जैसा मैंने बताया मच्छर से उसके अंडों में भी ये ट्रांस ओवेरियन ट्रांसमिशन है वायरस का। अब बात करते हैं भी हाँ ठीक है चलो डेंगू हो जाएगा तो क्या होगा। आपके आपको डेंगू के मच्छर ने काटा, ज़्यादातर ये डे टाइम पे काटते हैं, सो डे टाइम पे काटते हैं, याद रखिएगा। अगर एक बार आपको काट दिया, आपके अंदर वायरस गया, चार से दस दिन का वायरस अपना इंक्यूबेशन पीरियड लेगा, मल्टीप्लाई होकर ज़्यादा होगा और फिर आपको सिम्टम शुरू होंगे। वो वायरस आपके इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट करता है, आपके टी लिम्फोसाइट सेल्स, आपके मैक्रोफेजेस, उस इम्यून सिस्टम वाले सेल्स को एक्टिवेट करता है। वहां पे एंटीबॉडीज बनते हैं, एंटीबॉडी और डेंगू के एंटीजन मिलके, कॉम्प्लीमेंट सिस्टम मिलके, और वो जाके रिएक्टिविटी हुई, और, और टी लिम्फोसाइट से जो साइटोकाइंस निकलते हैं, साइटोकाइंस जो हैं आपके बॉडी के जो खून की नसें हैं उसकी परमिएबिलिटी बढ़ा देते हैं, उसकी खून की नसों की परमिएबिलिटी बढ़ाते हैं, तो वहां से लीकेज होता है। सो, पहले जो सिम्टम होते हैं उसको डेंगू फीवर बोलते हैं। सिंपल क्लिनिकल प्रेजेंटेशन, आपकी उम्र बहुत बहुत ज़्यादा बुजुर्ग हैं या बहुत कमज़ोर हैं उस पर डिपेंड करेगा, या वायरस के स्ट्रेन पे डिपेंड करेगा। जी हाँ, virus D one D two हो सकता है, एक डी टू थोड़ा ज़्यादा फास्ट है, डी वन थोड़ा ज़्यादा स्लो है, so yes that is there. Symptom कैसे आते हैं? सिम्टम सिंपल फ्लू वाले आते हैं। सिंपल फ्लू मतलब बुखार चढ़ेगा और इसमें हाई ग्रेड बुखार होगा, एक सौ दो, तीन, चार तक बुखार जा सकता है। साथ में सिंपल हेडेक या रेट्रो ऑर्बिट, आंख के पीछे दर्द, हाथ पैर में दर्द, जॉइंट पेन, ये सब हो सकता है। सो, एक सिंपल डेंगू फीवर या प्रोबेबल डेंगू फीवर हम कैसे पहचानेंगे? अगर आपके इलाके में खासकर इस टाइम पे अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर के टाइम पे किसी को बुखार हो रहा है, सर में दर्द, या इन दोनों चारों में से कोई एक दो चीजें भी हैं, सर दर्द है, आंख के पीछे दर्द है, मायल्जिया यानी मसल पेन है, जॉइंट पेन है, और किसी प्रकार का कोई अगर हीमोरेजिक मैनिफेस्टेशन है। हीमोरेजिक का मैनिफेस्टेशन का क्या मतलब होता है? वो होता है जब डेंगू के साथ में, क्योंकि प्लेटलेट काउंट कम होते हैं या ब्लीडिंग टेंडेंसीज हो जाती है वो। सो, सिर्फ हीमोरेजिक ब्लीडिंग टेंडेंसी हो जाने भर को हीमोरेजिक फीवर नहीं बोलते। डेंगू को तीन प्रकार में डिवाइड किया गया है, dengue fever, dengue haemorrhagic fever और डेंगू शॉक सिंड्रोम।
ठीक है, इसी को कई बार डेंगू हीमोरेजिक फीवर का gradation one two three, type one, type two, type three, type four तक ले गए। Grade one, grade two, grade three, grade four. Grade four यानी टोटल शॉक, पेशेंट का बी पी नहीं है, बेहोश है। तो ऐसा कैसे हो गया कि एक फीवर जो है वो सिंपल बुखार जैसा भी रह सकता है? जी हाँ, क्योंकि बीस में से केवल एक पेशेंट होगा जो सीरियस होगा, तो बाकी उन्नीस तो वैसे ही ठीक हो जाएंगे, घर पे ठीक हो जाएंगे, केवल रिलैक्स, थोड़े दिन आराम करके रेस्ट लेके पानी पी के ठीक हो जाएंगे। सो, ऐसा क्यों है कि बीस में से एक पेशेंट सीरियस हो रहा है? ये वो पेशेंट है जिसमें क्रॉस रिएक्टिविटी हो रही है। एक पर्टिकुलर वायरस से आपको इन्फेक्शन होता है, कुछ महीनों के बाद दूसरे वायरस टाइप से आपको इन्फेक्शन, क्रॉस रीइंफेक्शन होता है, तो पहले वाले इन्फेक्शन के वजह से होने वाले जो आपके अंदर एंटीबॉडीज होते हैं वो इस नए वायरस के साथ आने वाले एंटीबॉडीज एंटीजन के साथ बहुत हेवीली रिएक्ट करते हैं और इसलिए ऐसे केसेस जो हैं सीरियस हो जाते हैं। और जो आपके अंदर अगर वायरस है, आपके अंदर उस वायरस की इम्यूनिटी है, यानी पहले एक डेंगू वन से आप इन्फेक्ट हुए, आपने उसके खिलाफ एंटीबॉडी बना लिए, अगर आप फीमेल हैं, आपका बच्चा होता है तो वो आपके बच्चे में भी वो एंटीबॉडी चला जाता है, तो वो एंटीबॉडी आपके बच्चे में गया। अब उस एंटीबॉडी के चलते दूसरा डेंगू टू ने जाके अगर आपके बच्चे को काटा तो डेंगू टू आपके बच्चे में उस एंटीबॉडी, पहले डेंगू वन के एंटीबॉडी के साथ क्रॉस रिएक्ट करके थोड़ी सीरियस रूप धारण कर सकता है। जरूरी नहीं है मगर ऐसे एविडेंस हैं कि हो सकता है। तो प्राइमरी या फर्स्ट इंफेक्शन जो होता है नॉन इम्यून पर्सन में सिंपल डेंगू फीवर कॉज करता है। सब्सिक्वेंट इंफेक्शन डिफरेंट सीरोटाइप अगर वो है तब वो ज्यादा serious illness like dengue haemorrhagic fever या डेंगू शॉक सिंड्रोम कॉज करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है समझने वाला। इसीलिए एक डेंगू का वैक्सीन आ चुका था दुनिया के अंदर, सनोफी ने बनाया था, लेकिन इसीलिए अब उसका यूज नहीं करते हैं कई सारी कंट्री दुनिया भर की इसका इस्तेमाल, क्योंकि वो एंटीबॉडीज एक पर्टिकुलर वायरस के वजह से दूसरे वायरस के क्रॉस रिएक्टिविटी होगी नहीं होगी, इसका एविडेंस अभी नहीं है। तो कैसे पता करें कि आपको डेंगू हीमोरेजिक फीवर तो नहीं हो रहा? हीमोरेजिक टेंडेंसी मतलब ब्लीडिंग टेंडेंसी होने के आप चार पॉइंट्स देख सकते हैं। एक, कहीं आपके हाथों में, जबान में या कहीं पे भी शरीर में छोटे छोटे लाल लाल स्पॉट्स तो नहीं हो रहे हैं, इसको हम पेटिकी बोलते हैं, पेटिकी बोलते हैं या इकाइमोसिस बोलते हैं, लालपना आना होना, उसको हम इकाइमोसिस पेटिकी पुरपुरा, ऐसा हो रहा है तो ब्लीडिंग टेंडेंसी। दूसरा, अगर आपके मुंह से ब्लीडिंग हो रही है, मुंह से ब्लीडिंग है या लैट्रिन के रास्ते ब्लीडिंग हो रही है या कोई सुई लगाई सुई के रास्ते से ज्यादा ब्लीडिंग हो रही है, तो लैट्रिन में काले रंग की लैट्रिन आ रही है जिसको मेलिना कहते हैं, या या फिर खून की उल्टी हो रही है तो ऑब्वियसली खून ब्लीडिंग टेंडेंसी हो रही है। और एक होता है पॉजिटिव टॉर्निक्विट टेस्ट। टॉर्निक्विट मतलब ब्लड प्रेशर की मशीन जो आप हाथ में लगाते हैं, आप उसे ब्लड प्रेशर की अपना नॉर्मल ब्लड प्रेशर चेक करेंगे। आपका ब्लड प्रेशर अगर एक सौ बीस अस्सी है तो एक सौ बीस प्लस अस्सी डिवाइडेड बाय टू, यानी आप उतना ब्लड प्रेशर, यानी मीन उनका एवरेज लेंगे, उन दोनों के बीच का एवरेज लेंगे, उतने पे लेके जाके आप ब्लड प्रेशर को रोक देंगे, है ना। यानी कि हंड्रेड, एक सौ बीस प्लस अस्सी डिवाइडेड बाय टू, यानी हंड्रेड प्रेशर लेके आप उसे रोक के रखेंगे दो मिनट तक, राइट, दो मिनट। उस दो मिनट के बाद आप देखेंगे कि यहां पे दाने लाल वाले आए कि नहीं आए, आए हैं तो वो दाने काउंट किए जाएंगे। एक inch square inch area, ढाई सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया में वहां पे दस से ज्यादा दाने हैं तो वो ब्लीडिंग टेंडेंसी बताता है। चार चीजें होनी चाहिए डेंगू हीमोरेजिक फीवर बोलने के लिए।
हीमोरेजिक टेंडेंसी प्लस एक प्रोबेबल या कंफर्म्ड डेंगू केस, प्रोबेबल वो जिनको सिर्फ सिम्टम है, कंफर्म जिनके टेस्ट पॉजिटिव है, टेस्ट कौन से करने भी आएंगे, तो ये दो चीज प्लस अगर उनके टेस्ट में, ब्लड टेस्ट में थ्रोम्बोसाइटोपिनिया है, यानी कि उनके प्लेटलेट काउंट एक लाख से कम है, one lakh cells per cubic millimetre, यानी कि डेंगू का केस लगना चाहिए, हीमोरेजिक टेंडेंसी होनी चाहिए, प्लेटलेट काउंट कम होनी चाहिए। और चौथा, there should be evidence of plasma leakage. Plasma leakage का मतलब क्या है कि खून की नसों में से पानी लीक हो रहा है, पानी लीक हो रहा है। प्लाज्मा लीकेज होगा तो खून जो है उसमें पानी कम हो जाएगा, तो खून के अंदर जो रेड ब्लड सेल्स हैं वो तो नहीं निकल रहे, वो तो वही है, तो रेड ब्लड सेल्स जो हैं उनके नंबर्स, उनका परसेंटेज बढ़ जाएगा। नॉर्मली अगर रेड ब्लड सेल्स जो हैं वो तीस चालीस परसेंट हैं और पानी निकाल दोगे तो वो साठ पचास परसेंट साठ परसेंट, तो अगर बीस परसेंट से ज़्यादा उसका उनका परसेंटेज बढ़ जाता है, that means पानी बहुत सारा निकल रहा है, यानी कि प्लाज्मा लीकेज हो रहा है। या फिर अगर आपने पेशेंट को एडमिट करने के बाद जो पानी दिया, ग्लूकोज दिया, फ्लूइड दिया, उस फ्लूइड से उसका हिमेटोक्रिट यानी कि उसके आर बी सी का जो आ, ये परसेंटेज है वो बीस परसेंट से ज़्यादा ड्रॉप हो जाता है, that means उसका जो ब्लड था वो गाढ़ा था, वो आपने जो प्लाज्मा लीकेज था वो वापस प्लाज्मा डाल दिया। So that is the sign. Plus अगर लिटरली उनके पेट में पानी दिख रहा है, लंग के आसपास प्लूरल इफ्यूजन है, हाइपोप्रोटीनीमिया है, तो ऐसी चीज़ों में आप पक्के से मान सकते हैं कि प्रोटीन लीकेज है। और अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में आपका ब्लड लीक हो रहा है, आपको हिमोरेज हो रहा है, अंदर से कोई ब्लीडिंग हो रहा है, तो पेशेंट का जो है सर्कुलेटरी फेलियर, आपका ब्लड जो है प्रॉपरली सर्कुलेट नहीं हो पाएगा, पेशेंट शॉक में चला जाएगा, यानी कि उसकी पल्स, उसकी ब्लड प्रेशर जो है बहुत कमज़ोर होगी, ब्लड प्रेशर नहीं मिलेगा या कम होगा, हाथ पैर ठंडे पड़ जाएंगे और पेशेंट बेहोश भी हो सकता है। So that is called dengue shock या फिर type four dengue haemorrhagic fever. So ultimately इसको समझें या पहचानें कैसे? देखिए, जैसे ही अगर आपको इस टाइम पर बुखार हो रहा है और सर में दर्द है, आंखों में दर्द है, बॉडी में पेन है, तो आपने करना क्या है, क्योंकि ये ये नॉर्मल फ्लू हो सकता है, ये मलेरिया हो सकता है, ये डेंगू हो सकता है और भी कई सारे वायरसेस हैं, तो आपको पहले पता कर लेना है कि आपको है क्या। ऑब्वियसली वायरस आपके अंदर चार से दस दिन हो चुके हैं ऑलरेडी, तो आपने अपने टेस्ट करवाने हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है फर्स्ट ये टेस्ट। पहले सात दिनों के अंदर, यानी पहला दिन जब आपको बुखार आया उस दिन से लेके पहले सात दिनों के अंदर आप अपना सीरोलॉजिकल टेस्ट करवा सकते हैं। आप एंटीजन वाला टेस्ट करा सकते हैं, dengue N S one antigen, वो एंटीजन पॉजिटिव आ जाए, या फिर आपका मॉलिक्यूलर टेस्ट, नैट टेस्ट, जिसमें आप लिटरली डेंगू का आर एन ए देख सकते हैं। जैसे हम कोविड का आर एन ए देख सकते हैं ना पी सी आर करके, वैसे ही डेंगू का आर एन ए देख सकते हैं आपके ब्लड में, आपके सीरम के अंदर। और ये टेस्ट के अलावा आई जी जी आई जी एम एंटीबॉडीज देख सकते हैं जो डेंगू के खिलाफ बनते हैं, आई जी जी आई जी एम। पहले सात दिनों में आप ये सारे टेस्ट कर सकते हैं। अगर पहली बार में भी आपका नेगेटिव आता है तब भी जरूरी नहीं है कि डेंगू नहीं है, हो सकता है डेंगू फिर भी हो। और सेकंड कन्वेसेलेंट फेज में जब सेकंड टाइम पे आपके एंटीबॉडी टेस्ट किए जाते हैं तब आपके एंटीबॉडी पॉजिटिव आ जाते हैं, राइट। एंटीबॉडी कई बार इतनी क्वांटिटी में नहीं होते कि आपका पहली बार में पकड़े जाएं, फिर अगली बार सात दिनों के बाद लेते हैं तो फिर पकड़े जाते हैं, पता चलता है हाँ जो बीमारी है जो थी वो डेंगू ही थी, डेंगू ही थी। आई जी एम एंटीबॉडी जो है ये आपके शरीर में कुछ दो से तीन महीनों तक भी पॉजिटिव रह सकता है। अगर आपका आई जी एम नेगेटिव है और आई जी जी एंटीबॉडी पॉजिटिव है तो डेंगू आपको पहले कभी हुआ था। सो डेंगू का आपके बच्चों को हो, आपको हो, किसी को भी इस प्रकार के सिम्टम हो, ट्रीटमेंट फर्स्ट डे से शुरू हो जाना चाहिए। कोई स्पेशल एंटीबायोटिक एंटीवायरल नहीं है। डेंगू के लिए बेस्ट ट्रीटमेंट है रेस्ट एंड फ्लूइड। बहुत सारा पानी पीना है जितना हो सके, क्योंकि आपको फीवर कंट्रोल करना है, पानी खूब सारा देना है। और कोई भी एनसेड्स यानी कि पेन किलर, ब्रूफिन, एस्पिरिन या जो भी पेन किलर से दूर रहना है। सिर्फ और सिर्फ बुखार के लिए एसिटामाइनोफिन यानी कि पैरासीटामोल आप दे सकते हैं, वो भी आपके उम्र, आपके वजन के हिसाब से। बच्चों को बच्चों के डॉक्टर से पूछ के, बड़ों को पाँच सौ या छह सौ पचास मिलीग्राम दिन में हर छः छः घंटे के इंटरवल में दे सकते हैं। और बुखार फिर भी ज़्यादा हो रहा है तो स्पॉन्जिंग कर सकते हैं नॉर्मल या थोड़े से ठंडे, चिल्ड वाटर से नहीं, नॉर्मल या थोड़े से ठंडे पानी से। डिहाइड्रेशन ही मेन चीज़ है जो प्रॉब्लम करेगी। डिहाइड्रेशन आपको अवॉइड करना है, उसके लिए मेन इशू यही होता है। बहुत सारा पानी जो है लूज हो रहा है, आपकी बॉडी गर्म हो रही है उसके हीट के वजह से, आप वॉमिटिंग कर रहे हैं उसके वजह से, बहुत पानी नहीं पी पा रहे उसके वजह से, आपके बॉडी के अंदर प्लाज्मा लीकेज हो रहा है उसके वजह से। तो dehydration is the main key. तो इसीलिए जब पेशेंट एडमिट होता है उसको ग्लूकोज चढ़ता है, फ्लूइड चढ़ते हैं, कोलाइडल सोल्यूशंस चढ़ते हैं, और अगर ब्लीडिंग हो रही है तो ब्लड चढ़ता है, प्लेटलेट बहुत ही कम हो गए हैं तो प्लेटलेट चढ़ता है। तो यही मेन ट्रीटमेंट है डेंगू का। आपको साइन देखना है, अगर माइल्ड टू मॉडरेट डिहाइड्रेशन हो रहा है तो क्या साइन आएगा। छोटे बच्चे हैं तो बच्चों में उनकी यूरिन जो है वो कम हो जाएगी, पेशाब कम होगा, मुंह सूखेगा, मुंह, टंग और लिप्स ड्राई होंगे, आंखों से आंसू बहुत कम आने लगेंगे, या आंखें जो है या हेड जो है वो अंदर दबे हुए से फील होंगे, आई शंकन आईज ऐसा फील होगा आपको। तो बच्चों के लिए ये है। और सिवियर डिहाइड्रेशन होगा बच्चों में तो बच्चे ज़्यादा सो जाएंगे, सोते हुए दिखेंगे, एनर्जी नहीं होगी, आंखों एकदम अंदर दब जाएंगी और आ, पेशाब सिर्फ दिन में एक या दो बार आएगा यूरिन। तो इतना कम हो रहा है तो that mean severe dehydration हो रहा है। और कई बार उनके हाथ जो हैं वो ठंडे पड़ सकते हैं बच्चों के, छोटे बच्चे हैं तो। बड़ों के केस में अगर माइल्ड डिहाइड्रेशन होगा तो उनको प्यास लगेगी, मुंह सूखेगा, ड्राइनेस होगी और उतना यूरिन नहीं आएगा जितना पहले आता था, और डार्क यूरिन आएगा और स्किन जो है डार्क ड्राई फील होगी और ठंडी फील होगी, ड्राई और ठंडी, और सर में दर्द होगा माइल्ड डिहाइड्रेशन से। सिवियर डिहाइड्रेशन अगर एडल्ट्स को होगा तो उनका डार्क येलो और ज़्यादा यूरिन कम आएगा और चक्कर आने लगेंगे, एनर्जी नहीं होगी, कंफ्यूजन होगा, हार्ट बीट बढ़ जाएगी, ब्रीदिंग बढ़ जाएगी और आंखों के जो आईज है वो अंदर दबी सी शंकन आई बॉल्स ये दिखेगी। याद रखिए बीस में से एक को लाइफ थ्रेटनिंग बन सकता है डेंगू। तो वार्निंग साइन क्या है? बहुत ज़्यादा पेट में दर्द होना, दिन भर में चौबीस घंटे में तीन से ज़्यादा बार उल्टी आना, कहीं से भी आपके ब्लीडिंग होना, नाक से, मुंह से, लैट्रिन से, कहीं से भी, बहुत ही ज़्यादा कमजोरी होना या सांस लेने में दिक्कत होना या हाथ पैर ठंडे पड़ जाना, ये वार्निंग साइंस हैं। ऐसे पेशेंट को तुरंत हॉस्पिटल में भर्ती करिए, उसको मेन इलाज ग्लूकोज या आईवी फ्लूइड्स की ज़रूरत है। आईवी फ्लूइड्स बहुत ज़रूरी है। हॉस्पिटल के अंदर ऐसे पेशेंट्स को आप प्रोटेक्ट कर सकते हैं, इनकी कॉम्प्लिकेशंस को असेस कर सकते हैं, इनकी बीमारी को संभाल सकते हैं। घर पे वार्निंग साइंस वाले पेशेंट्स का मैनेजमेंट नहीं होगा, घर पे मैनेज करिए अगर आप सेफ लेवल पे माइल्ड डिहाइड्रेशन पे हैं, तो that is most important. और अगर आपको डेंगू है, आपको डेंगू है तो अपने आप को फिर मच्छर से बचाइए, नहीं भी है तो भी मच्छर से बचाइए। लंबे स्लीव्स वाले कपड़े, लॉन्ग पैंट्स पहनिए, घर के अंदर ज़्यादातर रहिए और मॉस्किटोज को बाहर रखिए, शील्ड लगाओ, विंडो लगाओ, मच्छरदानी लगाओ, एयर कंडीशन है तो उसको यूज़ करो और environment protection E P A E P A registered insect repellents use करो ताकि वो सेफ रहे। जैसे लेमन और यूकेलिप्टस, डी पिकार्डिन, पैरामिथिलीन डायोल, ऐसे कई सारे आते हैं, ऑयल्स आते हैं, यूकेलिप्टस का ऑयल और दूसरे लेमन ग्रास, वो सारे आप यूज़ करिए जिससे मच्छर जो है दूर रहें। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन बहुत काम की है, कृपया ये सारी इन्फॉर्मेशन को अच्छे से शेयर करिए। Please share this information to everyone, prepare yourself. अगर आप तैयार रहेंगे तो कम लोग बीमार होंगे। Thank you so much, stay connected, stay healthy.